जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तो आज से हम प्रारंभ करने जा रहे हैं श्रीपाद रामानुजाचार्य, उनके जीवन, उनका चरित्र, उनकी शिक्षाएं, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो चार प्रमुख वैष्णव संप्रदाय हैं, है ना। भगवान कृष्ण और भगवान विष्णु, उन्होंने चार प्रमुख शिष्यों को ये ज्ञान देना प्रारंभ किया और उससे क्या है, गुरु शिष्य परंपरा चली आ रही है। तो श्री संप्रदाय है, कुमार संप्रदाय है, रुद्र संप्रदाय है और ब्रह्म संप्रदाय है, है ना। तो श्री संप्रदाय के जो प्रमुख आचार्य हैं रामानुजाचार्य हैं, कुमार संप्रदाय उनके प्रमुख आचार्य निम्बार्काचार्य हैं और ब्रह्म संप्रदाय उनके मुख्य आचार्य मध्वाचार्य हैं और रुद्र संप्रदाय उनके आचार्य विष्णु स्वामी या एक वल्लभाचार्य, ये चार प्रमुख आचार्य। तो ऐसा पद्म पुराण में भविष्यवाणी की गई है, श्री ब्रह्म रुद्र सनका वैष्णवा क्षिति पावना चत्वारंस कलो भव्या ही उत्कले पुरुषोत्तमात्, कि ये कलयुग में चार वैष्णव संप्रदाय ये कहाँ मिलेंगे? पुरुषोत्तम क्षेत्र में, है ना। ब्रह्म, रुद्र, श्री, कुमार, ये चारों संप्रदाय का मेल कहाँ पे होगा? श्री पुरुषोत्तम क्षेत्र, जहाँ पर चैतन्य महाप्रभु 18 साल रहे। तो कहने का अर्थ है कि चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं में इन चारों संप्रदाय का क्या है, सार। और चारों संप्रदाय में किस किस चीज़ की कमी थी वो चैतन्य महाप्रभु ने पूरा किया, और जो उसका मुख्य शिक्षाएं थी वो वहाँ से उस संप्रदाय से ली गई। तो जो श्री संप्रदाय है, है ना, वहाँ से चैतन्य महाप्रभु ने दो मुख्य शिक्षाएं ली। एक है वैष्णव सेवा और दूसरा है शरणागति। ये दो चीज़ें चैतन्य महाप्रभु ने, तो श्री संप्रदाय से चैतन्य महाप्रभु ने क्या लिया? शरणागति और वैष्णव सेवा। फिर ब्रह्म संप्रदाय जो मध्वाचार्य संप्रदाय है उससे कौन सी दो शिक्षाएं ली है? हाँ, विग्रहों की सेवा और मायावाद का खंडन। विग्रहों की सेवा मतलब भगवान का एक व्यक्तित्व है, भगवान की एक पर्सनैलिटी है, भगवान एक पर्सन है, उस चीज़ को मध्वाचार्य ने स्थापित किया। फिर रुद्र संप्रदाय, वल्लभाचार्य संप्रदाय से क्या लिया? पुष्टि मार्ग, रागानुगा भक्ति, है ना, रागानुगा भक्ति और एक और है अनन्य कृष्ण आश्रय, अनन्य कृष्ण आश्रय और रागानुगा भक्ति। तो जो हम ये रागानुगा भक्ति हम आगे चल के भक्ति रसामृत सिंधु में पढ़ेंगे, तो ये कहाँ से लिए चैतन्य महाप्रभु ने? वल्लभाचार्य संप्रदाय से। और एक संप्रदाय कौन सा है? कुमार संप्रदाय। कुमार संप्रदाय से क्या लिया है चैतन्य महाप्रभु ने? गोपी भाव और एकांत राधिका आश्रय। तो ये आठ चीज़ें चैतन्य महाप्रभु ने अलग-अलग संप्रदायों से ली है। तो अभी हम रामानुजाचार्य के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो खासकर शरणागति के ऊपर और वैष्णव सेवा, इन दो चीज़ों के ऊपर काफ़ी बल दिया गया है ना। तो रामानुजाचार्य से पहले एक और प्रमुख आचार्य हुए थे जिनका नाम था यमुनाचार्य, है ना, जिनका उदाहरण प्रभुपाद अपने ग्रंथों में कई बार देते हैं। सनाथ जीविता एक श्लोक है, कब मैं सनाथ हूँगा, जब आप मुझे स्वीकार करेंगे तब मैं अनाथ से सनाथ बनूंगा। एक बहुत फेमस श्लोक है। स्तोत्र रत्न लिखा है यमुनाचार्य ने, स्तोत्र रत्न, है ना। तो <clears throat> हालांकि यमुनाचार्य और रामानुजाचार्य का आपस में फिजिकली कभी मिले नहीं, एक ही समय पर थे। हाँ, मतलब यमुनाचार्य उनके गुरु के गुरु थे रामानुजाचार्य के, और आपस में कभी मिलना नहीं हुआ। लेकिन रामानुजाचार्य ने यमुनाचार्य के दर्शन किए हैं और यमुनाचार्य ने भी रामानुजाचार्य को देखा है, लेकिन आपस में मिलकर बातचीत कभी नहीं हुआ। लेकिन रामानुजाचार्य के जीवन पर यमुनाचार्य का बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। तो रामानुजाचार्य के जीवन से पहले हम यमुनाचार्य उनके बारे में हम आ, डिस्कस करेंगे। तो यमुनाचार्य का एक नाम था अलवंदर। अलवंदर मतलब विश्व विजेता, है ना। किसी भी स्कॉलर को, किसी भी विद्वान को वो हरा सकते हैं। तो एक तमिल नाम है ये अलवंदर, है ना, जो चारों दिशाओं को जीत लेते हैं। तो यमुनाचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? मदुरई में हुआ था, मदुरई तमिलनाडु में, 918 एडी में, है ना। <clears throat> तो मदुरई उस समय जो पांड्या राजा थे वहाँ की राजधानी थी, और उनके जो पिता के पिता थे, मतलब उनके जो दादा थे, उनका नाम क्या था? नाथ मुनि, है ना। तो नाथ मुनि भी क्या है, श्री संप्रदाय में एक प्रमुख आचार्य है। तो नाथ मुनि बहुत बड़े विद्वान थे, भक्त थे, और उनके पास कुछ सिद्धियां भी थी, अलग-अलग मिस्टिक पावर्स भी थी, है ना। और नाथ मुनि का क्या योगदान है कि जैसे हमने कुल शिखर अलवार उनके बारे में देखा था, तो ऐसे बारह अलवार हुए हैं। तो ये बारह अलवारों ने अलग-अलग समय पर अलग-अलग मंदिरों में अलग-अलग विग्रहों के सामने कुछ गीत गाए हैं।
है ना, तमिल तमिल प्रार्थनाएं हैं, जिसका संकलन किन्होंने किया? नाथ मुनि ने किया। और संकलन करने के बाद उसको क्या बोलते हैं? दिव्य प्रबंध, है ना। जैसे हमारे यहाँ भक्ति विनोद ठाकुर के सॉन्ग्स हैं, नरोत्तम दास ठाकुर के सॉन्ग्स हैं, है ना। तो उसी तरह से जो श्री संप्रदाय उसमें क्या है? दिव्य प्रबंध है। और दिव्य प्रबंध किन्होंने किए? नाथ मुनि ने संकलित किए सभी अलवारों की शिक्षाओं से। तो <clears throat> तो नाथ मुनि के एक पुत्र थे जिनका नाम था ईश्वर मुनि। काफ़ी बुद्धिमान, बहुत सुंदर, हैंडसम। तो ईश्वर मुनि का विवाह एक एक स्त्री से हुआ, सुंदर स्त्री उनसे हुआ, और वो विवाह के पश्चात धाम यात्रा करने जाते हैं। और जब धाम यात्रा करने जाते हैं तो धाम यात्रा करते करते कहाँ पहुँचते हैं? वृंदावन पहुँचते हैं। और वृंदावन में अलग अलग जो दर्शनीय स्थल है वहाँ जाते हैं, यमुना नदी में स्नान करते हैं। और जब वो वापस आते हैं धाम यात्रा करके वापस मदुरई लौटते हैं तो ईश्वर मुनि के पुत्र का जन्म होता है। और ईश्वर मुनि का जो पुत्र है उसका नाम ईश्वर मुनि क्या रखते हैं? यमुना नदी के आधार पर क्या रखते हैं? उसका नाम होता है यमुना, जो आगे चल के यमुनाचार्य बनेंगे, है ना। <clears throat> कुछ समय के पश्चात जो यमुना के पिता थे जिनका नाम था ईश्वर मुनि, उनका देहांत हो जाता, उनकी डेथ हो जाती है। और जब उनकी डेथ हो जाती है तो उनके जो पिता हैं, पिता कौन है? नाथ मुनि। नाथ मुनि, फिर ईश्वर मुनि और फिर यमुना, है ना। तो ईश्वर मुनि की डेथ हो गई तो जो नाथ मुनि होते हैं बहुत आ, आ, क्या बोलते हैं, बहुत चिंतित हो जाते हैं, बहुत मतलब बहुत दुखी हो जाते हैं। और उस दुख में और उस चिंता में क्या करते हैं, अपना घर त्याग देते हैं। और घर त्याग करके क्या लेते हैं, संन्यास ले लेते हैं नाथ मुनि। तो अभी यमुना जो थे वो छोटे बालक थे और उनकी जो माँ थी वो भी विधवा थी और उनकी जो दादी थी वो भी एक तरह से अकेली थी। तो उनकी जो माँ है और उनकी जो दादी है, जिनके पास आर्थिक रूप से कुछ इतनी सहायता नहीं थी, बहुत ही गरीब थे, है ना, क्योंकि घर में और कोई पुरुष बचा नहीं था। उनकी माँ उनकी दादी ने मिलकर जो यमुना है उनको बड़ा किया। फिर आगे चल के क्या होता है कि जब पाँच साल के होते हैं यमुना, तो एक गुरुकुल में जाते हैं, जिस गुरुकुल के आचार्य का नाम था भाष्याचार्य, है ना, भाष्याचार्य। तो भाष्याचार्य उनको, और यमुना का जो चरित्र था बहुत ही हम्बल, बहुत ही विनम्र, है ना, बहुत ही मतलब सबको मोहित करने वाला। क्यों? क्योंकि आ, उनकी जो बहुत जल्दी सीखते थे, कोई भी विषय होता था बहुत जल्दी सीख जाते थे और बहुत ही क्या थे, आज्ञाकारी थे। तो सबके वो क्या बन गए थे, फेवरेट बन गए थे। खासकर अपने जो गुरु हैं भाष्याचार्य, उनके बहुत प्रिय शिष्य बन गए थे। <clears throat> तो उस समय जो समय था उस समय डिबेट्स होते थे, है ना, वाद विवाद होते थे। तो पांड्या राज्य में एक विद्वान आया जिसका नाम था विद्वत कोलाहल। हाँ, वो विद्वानों के बीच में क्या करता था? कोलाहल मचा देता था, है ना। और वो सब जगह जा रहा था क्या करने? डिबेट करने, है ना। और वो कहाँ पहुँच गया? पांड्या राज्य के जो कैपिटल है मदुरई, वहाँ पहुँच गया, है ना। और वहाँ के जो जितने विद्वान थे सबको कोलाहल ने क्या कर दिया? हरा दिया। तो विद्वत कोलाहल ने कहा कि जो भी मुझसे हार जाएगा उसको राजा को क्या करना पड़ेगा? टैक्स पे करना होगा, है ना। उसे हर महीने उसे टैक्स पे करना होगा, है ना। ऐसा विद्वत कोलाहल ने शर्त रखा। और जो भाष्याचार्य हैं, जो यमुना के गुरु थे, वो भी विद्वत कोलाहल से हार गए, है ना। तो अभी भाष्याचार्य को भी क्या करना है? टैक्स पे करना है, ठीक है। लेकिन भाष्याचार्य बहुत ही बहुत ही गरीब थे, उनके पास ऐसा धन नहीं था। तो दो साल हो जाते हैं, दो, दो साल तक भाष्याचार्य जो है कोई भी टैक्स पे नहीं करते हैं, है ना। तो जो विद्वत कोलाहल के कुछ शिष्य थे वो टैक्स कलेक्शन के लिए निकले थे कि कहाँ कहाँ से टैक्स नहीं मिला। तो वो कहाँ पहुँचते हैं? भाष्याचार्य के आश्रम में पहुँच जाते हैं। और जब वो भाष्याचार्य के आश्रम में पहुँचते हैं तो उसमें भाष्याचार्य नहीं होते और उनके कोई भी शिष्य नहीं होते, केवल एक शिष्य होते हैं, कौन? यमुना, यमुनाचार्य, ठीक है। तो उनके बीच में अभी वार्तालाप होना चालू होता है। हम्म। तो विद्वत कोलाहल के शिष्य बोलते हैं कि कौन आपके शिक्षक कहाँ हैं, है ना। ऐसे एकदम गर्वित होकर, है ना, किसी को ऐसे नीचे दिखाने के लिए पूछते हैं ना कि आपके शिक्षक कहाँ हैं, तो इस तरह से बहुत ही गर्वित भाषा में वो पूछते हैं। तो जो यमुना है इस चीज़ को भांप जाते हैं कि इसके अंदर, इनके अंदर क्या है, बहुत ज़्यादा प्राइड है। जिस तरह से बात कर रहे हैं उसके, उससे लग रहा है बहुत ज़्यादा प्राइड है। तो पूछते हैं बहुत ही विनम्र शब्दों में कि आपको किसने भेजा है, आप कहाँ से आए हो, है ना। तो उनके शिष्य बोलते हैं कि आपको पता नहीं है हम कौन हैं, पूरे भारतवर्ष में जो सबसे बड़ा विद्वान है उनके हम शिष्य हैं। विद्वत कोलाहल का नाम नहीं सुना आपने? <laughs> उनके हम शिष्य हैं, है ना। और जो कोलाहल ने क्या किया है, <laughs> सभी स्कॉलर्स के जीवन में टेरर, आतंक मचा के रखा है, है ना। और इतना आतंक मचाया है कि जो पांड्या किंग है, मदुरई का राजा है, वो भी उनको टैक्स देता है, है ना, वो भी उनका आज्ञाकारी हो गया है, है ना। और आपके जो गुरु हैं भाष्याचार्य, वो हमारे गुरु से हार चुके हैं और दो साल तक उन्होंने टैक्स नहीं दिया, तो उनको किसी तरह का डर नहीं है। वो इतने ज़्यादा निश्चिंत होकर अपने आश्रम में बैठे हुए हैं कि उनको किसी तरह का डर नहीं है विद्युत कोलाहल का, है ना। क्या वो पागल हो गए हैं, है ना। दो कारण हो सकते हैं, या तो वो भूल गए अपनी मूर्खता बस, या दोबारा चैलेंज करना चाहते हैं। और विद्युत कोलाहल से चैलेंज करने का अर्थ क्या है, जैसे एक कीड़ा अग्नि में प्रवेश करता है और कीड़ा क्या हो जाता है, अग्नि में समाप्त हो जाता है, है ना। <clears throat> तो जब यमुनाचार्य ने ये सुना, यमुनाचार्य उस समय कितने थे, बारह साल के थे। पाँच साल के उम्र में वो गुरुकुल में गए और बारह साल के थे वो। तो वो स्वभाव से बहुत विनम्र थे, है ना, और उनकी किसी से लड़ाई नहीं होती थी। साधारणतः गुरुकुल में आज तक किसी से उनकी लड़ाई नहीं हुई थी। लेकिन जब उन्होंने अपने गुरु भाष्याचार्य के प्रति ऐसे कड़वे शब्द सुने तो उनको क्या हुआ, बहुत तेज गुस्सा आया, है ना। और उन्होंने बहुत ही स्ट्रांग तरीके से उनके जो विद्वत कोलाहल के शिष्य थे उनको बोला कि आप कितने मूर्ख हैं, हैं? और आपके जो गुरु है वो तो सबसे बड़ा मूर्ख है। क्योंकि विद्वत विद्वान होने की सबसे बड़ी परिभाषा क्या है कि उसका प्राइड खत्म हो जाएगा। अगर आप विद्वान हैं और विद्वान होने के बाद भी आपके अंदर अहंकार बना हुआ है तो ऐसी विद्या का क्या फ़ायदा। तो आपके जो गुरु हैं आपके हृदय से अभिमान भी नहीं निकाल पाए तो आपके गुरु तो आपसे बड़े महामूर्ख हैं, है ना। इस तरह से वो चैलेंज करते हैं। बोले कि आपने इधर उधर के लोगों से, आपके जो गुरु हैं, जो महामूर्ख गुरु हैं, उन्होंने इतने लोगों से डिबेट किया, अपना टाइम वेस्ट किया, अभी मैं उनके साथ डिबेट करूँगा, आप तैयारी करो, मैं आता हूँ और मैं उनके साथ विवाद वाद विवाद करूँगा, है ना। और बोलिएगा कि भाष्याचार्य के जो सबसे नीचे का शिष्य है वो आपसे डिबेट करना चाहता है, तो आप उसके लिए रेडी हैं कि नहीं है। तो अगर आपको आपको हिम्मत है तो मेरे सामने आइए और मैं पांड्या जो राज्य की जो राजधानी है उसके कोर्ट में आपके जो गुरु हैं उनके साथ वाद विवाद करूंगा। ऐसा यमुनाचार्य ने किनको बोला, विद्वत कोलाहल के शिष्यों को बोला। <clears throat> तो आगे क्या होता है, अभी डिबेट की तैयारी होती है, है ना। इतना बड़ा चैलेंज और बारह साल के बालक से, है ना, ये तो <coughs> तो कोलाहल जो होता है, कोलाहल के शिष्य क्या हो जाते हैं, एकदम आश्चर्यचकित हो जाते हैं और थोड़ा उनको डर भी लग जाता है, थोड़ा डर भी जाते हैं कि ये ये छोटा सा बालक इतने विश्वास के साथ कैसे चैलेंज कर सकता है, है ना। तो फिर वो कोलाहल के पास में जाते हैं और कोलाहल को बताते हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है और भाष्याचार्य का शिष्य है वो आपके साथ डिबेट करना चाहता है। तो जो कोलाहल पहले ज़ोर से हंसते हैं, है ना, है ना। और उस बच्चे की मांग ये है कि उसको आदर सत्कार के साथ बुलाया जाएगा तब वो डिबेट करने आएगा, वैसे डिबेट करने नहीं आएगा। तो कोलाहल बोलते हैं ठीक है मैं तैयार हूँ, उसको बुलाओ, है ना, हम राज्य में हम डिबेट करेंगे, ठीक है। फिर दूत जाते हैं भाष्याचार्य के आश्रम में और बोलते हैं कि आ, वो जो कोलाहल है वो तैयार है डिबेट करने के लिए। तो यहाँ पर तो वो जो यमुनाचार्य हैं बोलते हैं कि जो राजा ने आदेश दिया है उसको मैं मानने को तैयार हूँ, है ना, लेकिन क्यों? क्योंकि उनके कोर्ट के सबसे बड़े विद्वान के साथ मैं वाद विवाद करने वाला हूँ, इसीलिए मेरा जो स्वागत होगा एकदम रॉयल तरीके से होना चाहिए। मुझे सबसे अच्छी पालकी में बैठा के मेरे गुरु के आश्रम से वहाँ ले जाया जाए, बहुत सारे सैनिक चलें, तब मैं वहाँ पर डिबेट करने आऊँगा, ऐसा यमुनाचार्य ने कहा, है ना। तो फिर वो वापस जाते हैं और राजा को बताते हैं कि ऐसा ऐसा है, तो राजा बोलता है ठीक है हम करेंगे और उस बालक को लेके आएंगे, है ना। तो ये जो खबर है कि यमुनाचार्य अभी विद्वत कोलाहल के साथ डिबेट करेंगे, तो ये बात पूरा जंगल की अग्नि की तरह फैल जाती है और कहाँ तक पहुँच जाती है? भाष्याचार्य तक पहुँच जाती है कि मेरे शिष्य ने कोलाहल को चैलेंज किया है ना। तो हम्म, तो भाष्याचार्य आते हैं और भाष्याचार्य बोलते हैं कि ये अनावश्यक डिबेट में पढ़ने की क्या ज़रूरत थी, है ना। वो प्रसन्न भी होते हैं कि मेरा शिष्य इतना कॉम्पिटेंट है, लेकिन उनको थोड़ा सा वो भी होता है कि कहीं अगर मतलब ये कोलाहल इस तरह का व्यक्ति अगर हरा भी दिया उसको तो भी वो मारने का प्रयास कर सकता है, है ना। तो यमुनाचार्य बोलते हैं कि आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, है ना, हम्म, बस आप मुझे आशीर्वाद दीजिए और आपके आशीर्वाद से इस कोलाहल का जो घमंड है, इसका प्राइड है, उसको मैं नष्ट कर दूंगा, है ना। हम्म। फिर हम्म, तो जो भाष्याचार्य आशीर्वाद देते हैं कि ठीक है आप जाओ और विजयी हो, विजयी भव। और फिर राजा के वहाँ पर पालकियाँ जा, पालकियाँ जाती है, सुंदर सी पालकी आती है और उसमें बताया है कि कितने आ, करीब सौ सैनिक लेने आते हैं, सौ सैनिक चलते हैं पालकी के साथ और यमुनाचार्य को बैठा दिया जाता है वहाँ पर। A large crowd of people had gathered along the way, for it was unheard of a 12-year-old boy should challenge the court pandit. है ना। तो सब लोग क्या होगा, आस, सब आश्चर्यचकित हो रहे हैं कि ये पहले इतिहास में कभी हुआ नहीं है कि एक बालक इतने बड़े विद्वान के साथ वाद विवाद करेगा। तो जो ब्राह्मण होते हैं, है ना, वो आशीर्वाद देते हैं कि जैसे एक वामन देव ने, छोटे से वामन देव ने बलि महाराज से तीन पैर भूमि मांगकर उनका सब छीन लिया था, उसी तरह से ये छोटा सा जो बालक है ये विद्वत कोलाहल का जो घमंड है उसको चूर कर दे, है ना। <clears throat> तो अभी क्या होता है, वहाँ जो पांड्या किंग होते हैं और उनकी जो रानी होती है, उनके बीच में भी आपस में आपस में बातचीत होता है, है ना। तो राजा बोलता है कि ये जो छोटा बालक है वो कैसा है, एक चूहे के समान है, और ये हमारा विद्वत कोलाहल है वो एक बिल्ली के समान है। तो देखते हैं कि ये हमारा कोलाहल कितना खेलेगा चूहे के साथ और थोड़े समय में मार देगा। तो रानी बोलती है नहीं ऐसा नहीं है, ये तो नहीं होने वाला, उल्टा ही होने वाला है, है ना। ये क्या है, छोटी सी चिंगारी है, और ये जो कोलाहल का घमंड है वो कैसा है, एक रुई के पहाड़ की तरह है। अगर थोड़ी भी चिंगारी उस रुई के पहाड़ में लग गई तो क्या होगा, वो पहाड़ पूरा क्या हो जाएगा, राख में बदल जाएगा। तो राजा बोलते हैं कि तुमको इतना कैसे विश्वास है कि ये हरा देगा? नहीं, मुझे विश्वास है। बोले ठीक है, दाव रखते हैं। अभी राजा और रानी आपस में बातचीत कर रहे हैं, चलो दाव रखते हैं। बोले क्या दाव है? रानी बोलती है अगर ये हार गया तो मैं आपकी जो दासी है उसकी दासी बन जाऊंगी, मैं रानी का पद छोड़ दूंगी और आपकी जो दासी है उसकी मैं दासी बन जाऊंगी। तो राजा बोलते हैं कि ये तो बहुत बड़ा दाव है, मुझे भी थोड़ा बड़ा खेलना पड़ेगा। <laughs> तो राजा बोलते हैं अगर ये यमुना जीत गया तो आधा राज्य मैं इसको दे दूंगा, आधा राज्य का राजा इसको बना दूंगा। <laughs> तो ऐसे दाव खेलते हैं। हम्म। तो जैसे ही कोलाहल वहाँ बैठे हुए हैं, उनके शिष्य बैठे हुए हैं और यमुनाचार्य आते हैं पालकी में बैठ के, और जैसे कोर्ट में उतरते हैं तो व्यंग्यात्मक तरीके से, सार्केस्टिक तरीके से कोलाहल क्या बोलता है, अलवंदर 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 मतलब चारों दिशाओं को जीतने वाला। ऐसे ऐसे बच्चे को बोलते हैं ना कभी चढ़ाते हुए, ऐसे वो कोलाहल क्या बोलता, चढ़ाते बोलते अलवंदर आ गया अलवंदर। लेकिन आगे चल के उनका नाम अलवंदर ही हो जाता है, तो सबको हरा देते हैं।
तो रानी क्या बोलती, हाँ ये अलवंदर है, अभी तुमको चुप कर देगा। अभी डिबेट चालू होता है। <clears throat> डिबेट में क्या होता है कि जो विद्वत कोलाहल है वो संस्कृत से प्रश्न पूछना चालू करते हैं यमुनाचार्य से। तो यमुनाचार्य उत्तर दे देते हैं, थोड़ा और कठिन प्रश्न पूछते हैं तो और उत्तर देते हैं, बहुत ही कठिन पूछते हैं तो भी उत्तर दे देते हैं। और कुछ समय के बाद क्या होता है कि वो फ्रस्ट्रेट होना चालू हो जाता है कोलाहल, और उसका फ्रस्ट्रेशन यमुनाचार्य और बढ़ाते हैं। यमुनाचार्य बोलते हैं कि आप बालक समझ के, मुझे बालक समझ के सरल प्रश्न क्यों पूछ रहे हो, थोड़ा सा कठिन प्रश्न पूछना चाहिए। अगर आप ऐसा सोचते हो कि जिसकी उम्र अधिक होती है वो अधिक विद्वान होता है, तो जो पानी में रहने वाली भैंस है वो आपसे अधिक बुद्धिमान है, क्योंकि उसका आकार क्या होता है, आपसे बड़ा है। तो पानी की भैंस आपसे ज़्यादा बुद्धिमान है। तो वो जो विद्वत कोलाहल होता है वो और ज़्यादा क्या होता है, एकदम तिलमिला जाता है कि इतने सब लोगों के साथ <laughs> उनका बेइज्जती की जा रही है। ओके, तो कोलाहल बोलते हैं कि ठीक है, तुमने उत्तर दिए ना, अभी तुम पूछो, मैं उत्तर दूंगा। तो यमुनाचार्य बोलते हैं मैं तीन प्रश्न पूछूंगा और तीन में से अगर तुम उन तीन प्रश्नों को तुमने डिफीट कर दिया, उसका बता दिया कि ये सेंटेंस क्या है, गलत है, तो मैं तुम्हारा शिष्य बन जाऊंगा, मैं अपनी हार स्वीकार कर लूँगा। मैं तीन प्रश्न पूछूंगा। तो सब क्या वो जो कोर्ट है उसमें पूरा सन्नाटा छा जाता है कि ऐसे कौन से तीस, तीन प्रश्न आने वाले हैं, है ना। हम्म। तो कोलाहल बोलते हैं ठीक है पूछो आप। तो यमुनाचार्य बोलते हैं कि मेरा पहला प्रश्न है, आपको तीनों वाक्यों को उल्टा बताना है, उसको डिफीट करना है। तो पहला प्रश्न पूछते हैं कि आपकी माँ बांझ नहीं है, इसको रिफ्यूट करो। आपकी जो माँ है वो बांझ नहीं है, इसको गलत साबित करो आप। तो अभी वो सोचने में पड़ जाता है विद्वत कोलाहल कि मैं तो अपनी <laughs> माँ का बेटा हूँ, मेरी माँ की संतान है, तो मेरी माँ कैसे बांझ हुई, इसको तो रिफ्यूट ही नहीं कर सकते। <laughs> तो पहले इस तरह से शास्त्रों पे वो होते थे, डिबेट्स होते थे। अभी हम इमेजिन नहीं कर सकते अभी क्या हाथ पैर से होते हैं। जब से मुगल आए हैं तब से हाथ पैर से होने लगे। मुगल से पहले शास्त्रार्थ होते थे, है ना, मायावादी वैष्णवों के बीच में।
तो चुप रहता है, सारा जो कोर्ट है वहाँ पे सन्नाटा छा जाता है और कोलाहल में चेहरे पे चिंता आना चालू हो जाती है कि पहला प्रश्न तो मैं हार गया। ओके, बोलते ठीक है दूसरा पूछो अभी। तो दूसरा है कि हमारा राजा जो पांड्या राजा है वो धार्मिक राजा है, इसको आप रिफ्यूट करो कि हमारा जो राजा है वो धार्मिक है, इसको आप गलत साबित करो। तो वो का कोलाहल सोचता है कि राजा तो सामने ही बैठा है और मैं कैसे <laughs> राजा, राजा तो धार्मिक है, राजा तो मतलब क्षत्रिय है और धर्म का पालन कर रहे हैं, तो कैसे रिफ्यूट हो सकता है। तो फिर उसको और चिंता बढ़ जाती है और चेहरे का रंग क्या हो जाता है, फीका पड़ जाता है। फिर बोलते ठीक है तीसरा प्रश्न पूछो। तो तीसरा प्रश्न यमुनाचार्य पूछते हैं कि जो हमारी रानी है वो बहुत ही पवित्र और सती है, इसको आप गलत साबित करो कि हमारी रानी क्या है, बहुत ही चेस्ट है और अपने पति के प्रति बहुत ही फेथफुल है, लॉयल है, वफादार है, इसको आप गलत साबित करो। तो विद्वत कोलाहल के जीवन में कोलाहल मच जाता है <laughs> और वो गुस्सा हो जाता है, बोले क्या बकवास कर रहे हो ना, मतलब कैसे प्रश्न पूछे, ये तीनों प्रश्न तुम्हारे गलत हैं, है ना, और तुम्हें तो मृत्यु दंड मिलना चाहिए और पूरी सभा में आप राजा और रानी का अपमान करवा, करवाना चाहते हो, उनका अपमान कर रहे हो। तो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और बोलता है कि मैं तो हारा नहीं हूँ, लेकिन अभी तुमको इसको रिफ्यूट करना पड़ेगा, अभी तुम उस, तुमको उसके इसका उल्टा जवाब देना पड़ेगा और तुमने अगर नहीं दिया तो तुम्हारी जीभ काट दी जाएगी अभी और तुमको मृत्युदंड मिलेगा। जो तुमने मुझसे पूछा उसका जवाब तुम दोगे अभी। तो वहाँ जितने भी ब्राह्मण बैठे हुए थे बोलते कि अरे ये तो हार गया कोलाहल, लेकिन क्रोध में आके इस तरह से बात कर रहा है, इसको अपनी हार स्वीकार करना चाहिए। तो बोलते हैं no, Kolahal is defeated, he is simply letting forth his anger, केवल अपना गुस्सा निकाल रहा है, है ना। और उसने प्रॉमिस किया था कि ये जब अगर तीनों वाक्यों को हरा देगा तो ही वो मतलब जीता हुआ कहलाएगा। तो यमुनाचार्य एकदम चुपचाप थे वहाँ पर, बोलते ठीक है मैं बताता हूँ, अभी एक एक करके मैं अपने वाक्यों को क्या करूँगा, रिफ्यूट करूँगा, ध्यान से सुनना।
ओके, तो मैं, मेरा पहला जो वाक्य था कि इस कोलाहल की जो माँ है वो बांझ नहीं है, ठीक है। तो बोलते हैं कि मनु स्मृति में लिखा हुआ है जिस स्त्री की केवल एक संतान होती है वो बांझ के बराबर ही है। ऐसा मनु स्मृति में लिखा है कि जिनकी केवल एक ही संतान है वो बांझ के समान। तो सब वहाँ पर बोलते हैं हाँ सही है, तो लिखा हुआ मनुस्मृति में। फिर सेकंड कैसे रिफ्यूट करते हैं कि राजा जो है वो बहुत धार्मिक है और चरित्र में क्या है, बहुत चरित्रवान है, उसमें सभी तरह के गुण हैं, लेकिन क्योंकि कलयुग का समय है तो प्रजा जो पाप करेगी उसका वन सिक्स्थ राजा में जाएगा और जो पुण्य करेगी उसका वन सिक्स्थ राजा को मिलेगा। लेकिन कलयुग में अधिकतर प्रजा क्या है, पापी है, तो उसका जो वन सिक्स्थ पाप है वो किसके पास में है, राजा के पास में। तो व्यक्तिगत रूप से राजा बहुत चरित्रवान है, लेकिन क्योंकि वो राजा है और उसकी प्रजा ऐसी है, इसीलिए कुछ हिस्सा पाप राजा के पास में भी है। इसीलिए हमारा राजा, राजा क्या है, पूरी तरह से धार्मिक नहीं है। तो सब ताली बजाने लगते हैं वहाँ पर। मतलब अभी तीसरा कैसे करेंगे, तीसरा सबसे कठिन है कि जो हमारी रानी है वो क्या है, सती है। तो यमुनाचार्य बोलते हैं कि शास्त्रों में लिखा है कि राजा में सभी तरह के देवता होते हैं, सूर्य, चंद्र, वरुण, सभी तरह के देवता वास करते हैं। तो हमारी रानी ने केवल राजा से शादी नहीं की है, सभी देवताओं से की है। चंद्र से भी की है, सूर्य से भी की है, वरुण से भी की है, सबसे शादी की है। इसीलिए हमारी रानी केवल हमारे राजा के प्रति सती नहीं है। तो सारे क्या हो जाते हैं, बहुत जोर से चिल्लाने लगते हैं, अलबंदर अलबंदर अलबंदर, कि इसने जो विद्वत कोलाहल उसको हरा दिया। तो जो <clears throat> जो राजा होते हैं अपना माला लेके आते हैं और यमुनाचार्य के गले में डाल देते हैं, है ना, और अपना आधा राज्य देकर उस आधे राज्य का राजा कौन बन जाते हैं, यमुनाचार्य बन जाते हैं, है ना। <clears throat> फिर राजा बोलते हैं कि आप इसको क्या सजा दोगे कोलाहल को, है ना। ये मुझे भी लगता था कि ये सही नहीं है, इसमें बहुत अहंकार है, लेकिन मुझे ऐसा कोई विद्वान मिल नहीं रहा था जो इसके अहंकार को चूर चूर कर सके, है ना। लेकिन आज तुमने इस कोलाहल को हरा दिया, तो इसको तुम सजा दो। तो बोलते हैं कि मैं इनको इसको छोड़ देते हैं, इसे कोई सज़ा देने की ज़रूरत नहीं है, इसका अहंकार टूट चुका है। तो वो कोलाहल और उसके शिष्य वहाँ से चले जाते हैं। और जो बचपन में बहुत गरीब थे यमुनाचार्य, अभी क्या बन गए हैं, राजा बन गए हैं। एक राज्य के क्या बन गए हैं, राजा बन गए। तो अभी क्या होता है कि जब वो इस तरह से राजा बनते हैं तो जो भी उन्होंने आध्यात्मिक प्रगति की थी वो सब भूल जाते हैं। जो भी उन्होंने बचपन में सीखा था अपने गुरुकुल में, सब कुछ वो भूल गए कि जीवन अंततः किस लिए मिला है। <clears throat> और सारे शास्त्रों की शिक्षाएं भूल गए और एक बहुत अच्छे क्या बन गए, पॉलिटिशियन बन गए, एक राजनीतिज्ञ बन गए। कैसे अपनी सीमाओं को बढ़ाया जाए। तो जब आसपास के जितने भी राज्य थे उन्होंने देखा कि ये तो छोटा सा बालक है, बारह साल का, ये राजा बना हुआ बैठा है, तो हम इसके राज्य पर पहले से आक्रमण करेंगे और इसके राज्य को अपने राज्य में ले लेंगे। तो यमुनाचार्य बुद्धिमान तो थे, तो उनके जो जासूस थे उन्होंने पहले ही न्यूज़ बता दिया कि आपके राज्य पर आक्रमण होने वाला है। तो यमुनाचार्य ने क्या किया, पहले ही दूसरे राज्यों पर आक्रमण करना चालू कर दिया और उसकी उनकी जो राज्य की जो सीमा है वो बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई और वो और बड़े राजा बन गए और बहुत अधिक भोग विलास में डूब गए। बहुत बड़े क्या हो गए, भोग विलास में डूब गए, सब कुछ वो भूल गए, है ना। तो अभी कैसे उनको वापस लाया जाए एक भोग विलासी के जीवन से? तो जो बचपन के इंप्रेशन होते हैं वो ख़त्म तो नहीं होते, है ना, वो रहते तो हैं, वो ढक जाते हैं। जैसे अग्नि होती है राख से ढक जाती है, उसी तरह से उनके जो आध्यात्मिक संस्कार थे वो थे, लेकिन राजा बनने के कारण वो पूरी तरह से ढक गए थे। तो आगे क्या होता है, यमुनाचार्य के दादा कौन थे? नाथ मुनि, ठीक है। तो नाथ मुनि के एक शिष्य थे जिनका नाम था राम मिश्र। तो नाथ मुनि जो है वो सोचते हैं कि मेरा जो पौत्र था यमुना इतना अच्छा था और इतनी अच्छी तरह से आध्यात्मिक कार्यों में लगा हुआ था, अब ये राजा बन गया, पूरी तरह से भोग विलास में डूब चुका है, इसको कैसे वापस लाया जाए। और उनकी मृत्यु आने वाली होती है तो अपने जो प्रिय शिष्य हैं राम मिश्र, उनसे बोलते हैं कि मेरी केवल मृत्यु के समय एक ही इच्छा है कि किस तरह से जो यमुना है ये वापस आध्यात्मिक रास्ते में आ जाए, अंततः फिर से ये भगवत भक्ति प्रारंभ कर दे और उसका प्रचार, जिसके लिए मैंने प्रार्थना किया था कि मेरे घर में ऐसा पुत्र ऐसा आए, ऐसा पुत्र आए, और वो क्या है पूरी तरह से पदभ्रष्ट हो गया, है ना। तो जो राम मिश्रा होते हैं वो नाथ मुनि को आश्वासन देते हैं कि मैं इनको वापस लेके आऊँगा, है ना। तो राम मिश्रा क्या करते हैं, कहाँ पहुँचते हैं, यमुनाचार्य के राज्य की राजधानी में पहुँचते हैं। किससे मिलने? यमुनाचार्य से मिलने। अभी के राजा से मिलना कितना कठिन काम है, है ना, ऐसे तो कोई आम आदमी नहीं जा सकता है। तो बहुत दिन तक वो प्रयास करते हैं कि किसी तरह से हम यमुनाचार्य के पास मिलने जाएं, लेकिन वो सारे प्रयास क्या हो जाते हैं, विफल हो जाते हैं। तो राम मिश्रा क्या थे, वैष्णव क्या होते हैं, बहुत चतुर होते हैं, ऐसे काम ऐसे नहीं छोड़ देते। वो क्या सोचते हैं कि यमुनाचार्य के लिए जहाँ कुकिंग होती है वहाँ जाते हैं और उनके कुक से मिलते हैं। तो वो राज्य में जहाँ किचन था, जहाँ पर व्यक्तिगत रूप से यमुनाचार्य के लिए कुकिंग होता था, वहाँ पर राम मिश्रा पहुँच जाते हैं। और राम मिश्रा क्या बोलते हैं, उस समय यमुनाचार्य की आयु कितनी थी, पैंतीस साल। बारह साल की उम्र में वो राजा बने थे और पैंतीस साल पहुँच गए थे। हम्म तो राम मिश्रा बोलते हैं कि मैं एक बहुत अच्छी औषधि लेके आया हूँ जिसका नाम है तड़ुवलई। ये औषधि को आप रोज खाने में मिलाकर यमुनाचार्य को देना, इससे क्या होता है, मन बहुत शांत होता है और क्या होता है, बहुत सतोगुण में होता है, है ना। और राजा सतोगुण में लेकर रहकर अच्छी तरह से डिसीजन ले सकता है, राज्य अच्छी तरह से चला सकता है। तो ये तड़ुवलई औषधि आप खाने में मिला के देना। तो खाने में मिलाते हैं तड़ुवलई को और खाना ले जाते हैं और यमुनाचार्य लेते हैं। एक दिन, दो दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, दो महीने हो गए, अब उसको वो भोजन ग्रहण कर रहे हैं, जिससे उनका मन क्या हो गया, धीरे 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 शांत होना चालू हो गया। और एक दिन क्या हुआ, राम मिश्रा आए नहीं। एक दिन नहीं आए, दो दिन नहीं आए, तीन दिन नहीं आए, पाँच दिन नहीं आए। तो यमुनाचार्य का मन क्या होने लगा, विचलित होने लगा, क्योंकि तड़ुवलई अभी मिल नहीं रही थी। तो यमुनाचार्य ने बोला कि आपका खाना इतना अच्छा क्यों नहीं है इतने दिनों से, खाना खा के मैं और ज़्यादा, मेरा मन और परेशान हो रहा है। तो उनके जो कुक हैं वो बोलते हैं कि एक यहाँ पर एक वैष्णव है, वो रोज़ आपके लिए एक औषधि लेके आते हैं, है ना। तो वो कुछ दिनों से औषधि लेके नहीं आए हैं, इसीलिए थोड़ा जो खाना बन रहा है उसमें ये कमी रह जा रही है। तो यमुनाचार्य बोलते हैं उन, उन वैष्णव से मिलना चाहता हूँ, उनको लेके आओ, अभी मैं उन वैष्णव से मिलूंगा। अभी वैसे तो डायरेक्ट मिलना नहीं हो पाता, तो जो तो कुछ दिनों के बाद राम मिश्रा वहाँ पर आते हैं और राम मिश्रा जो कुक हैं वो बोलते हैं राम मिश्रा से कि यमुनाचार्य ने आपको बुलाया है मिलने के लिए। तो राम मिश्रा बोले तो यही तो मैं चाहता हूँ, यही मैं चाहता था कि एक बार मेरी मीटिंग हो जाए उनके साथ। तो राम मिश्रा वहाँ पर पहुँचते हैं, किनके पास, यमुनाचार्य के पास, ठीक है। और यमुनाचार्य को प्रणाम करते हैं। यमुनाचार्य देखते हैं कि वैष्णव है, वो उनको प्रणाम करते हैं और फिर बोलते हैं कि आपका क्या उद्देश्य है। तो बोलते हैं कि मैं आपके जो दादा हैं नाथ मुनि, उनका एक सेवक हूँ और आपके जो दादा हैं उन्होंने आपके लिए बहुत बड़ा खजाना छोड़ा है, वो खजाना छोड़ के गए हैं आपको देने के लिए।
तो बोलते हैं कि मेरे पास बहुत बड़ा राज्य है, बहुत सारा खजाना है, तो मुझे और खजाने की क्या ज़रूरत है? बोले नहीं, आपकी वो विरासत है, वो आप जो खजाना है वो मैं आपको देना चाहता हूँ। तो यमुनाचार्य बोलते ठीक है, चलो चलते हैं खजाना लेने। बोले लेकिन आप अकेले चलेंगे और किसी को साथ में नहीं ले जाएंगे, क्योंकि क्या है, ये बहुत ही सीक्रेट जगह छुपा के रखा। ये खजाना कहाँ है? सात दीवारों के अंदर है खजाना, और दो नदियाँ जो हैं इस खजाने की संरक्षा कर रही हैं। और ये खजाना क्या है? एक सांप है, सांप के बीचों बीच है। तो ये नदी को पार करके और सात दीवारों को पार करके और उस सांप की जो गोद, सांप के बीचों बीच वो खजाना है, उसको लेने के लिए आपको अकेले जाना पड़ेगा और कोई साथ में नहीं जा सकता। तो यमुनाचार्य बोलते ठीक है, खजाने के लिए तो मैं कहीं भी चलूँगा, है ना। तो फिर वो चलना चालू करते हैं। अभी राम मिश्रा जो थे बहुत ही चतुर वैष्णव थे, तो क्या करने लगे, जब ये, ये मदुरई से श्रीरंगम आने लगे, मदुरई से श्रीरंगम पैदल पैदल आना चालू कर दिया। तो रोज़ भगवत गीता का पाठ करते थे, जो राम मिश्रा थे रोज़ भगवत गीता का पाठ करते थे। तो जो यमुनाचार्य हैं जब भगवत गीता का पाठ सुनते थे तो उनको जो बचपन का सब याद आने लगा कि कैसे मैं अपने गुरु के आश्रम में रहकर भगवत गीता को पढ़ता था, भगवत गीता पे वो व्याख्यान करते थे और मुझे समझाते थे। तो धीरे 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 उनको याद आना चालू हो गया। और जब वो और राम मिश्रा स्वयं रंधन खुद स्वयं कुकिंग करके भगवान को भोग लगाकर यमुनाचार्य को रोज़ खिलाते थे, भगवत गीता सुनाते थे और प्रसाद खिलाते थे, भगवत गीता सुनाते थे और प्रसाद खिलाते थे। तो धीरे धीरे क्या हो गया, यमुनाचार्य में परिवर्तन आना चालू हो गया, है ना। और जब वो आठवें अध्याय तक पहुँचे तो आठवें अध्याय का एक श्लोक है, मई एवा मना अध्यस मई बुद्धि निवेशया निवेशस्य मई एवा अतः ऊर्ध्वम न संशय। तो यहाँ भगवान बता रहे हैं, just fix your mind upon me the personality of Godhead and engage all your intelligence in me, thus you will live in me always without a doubt. अपने जो बुद्धि है मुझ में केंद्रित करो और हमेशा मेरे साथ में रहोगे। और जब वो इस तरह से प्रतिदिन भगवत गीता पाठ और प्रसाद और आठवें अध्याय तक पहुंचते हैं तो यमुनाचार्य का जो पूरा मन है पूरा चेंज हो जाता है। और बोलते हैं कि अब मैं राज्य वापस नहीं जाऊंगा, अब मुझे राज्य पद से कुछ भी लेना देना नहीं है, अभी मैं आपका शिष्य बनना चाहता हूँ और जैसा आप कहेंगे वैसा मैं करूँगा।
तो राम मिश्रा बोलते हैं नहीं, अभी खजाना मिलना तो बाकी है। बोले मुझे अभी कोई खजाना नहीं चाहिए, मुझे बस अपना जो पूर्व जन्म का, सॉरी पूर्व आश्रम का, वो मुझे सब कुछ याद आ गया कि मैंने बचपन में क्या किया था। बोले नहीं, फिर भी आपको खजाना आपके जो दादा हैं वो छोड़ के गए हैं, वो तो आपको लेना ही पड़ेगा। तो वो कहाँ पहुँच जाते हैं? श्रीरंगम पहुँच जाते हैं। और श्रीरंगम कहाँ पर है? एक, एक उस पर है, टापू पर है। उसके दोनों तरफ क्या है? कावेरी नदी है। और जो श्रीरंगम मंदिर है वो सात दीवारों से घिरा हुआ है। तो वो सात दीवारों के अंदर एक एक दीवार करके उसको प्रकरण बोलते हैं। पहला प्रकरण, दूसरा प्रकरण, तीसरा प्रकरण। तो प्रकरण पार करते करते सबसे अंदर तक पहुंच जाते हैं। और फिर वो राम मिश्रा बोलते हैं कि बस हम खजाने के पास पहुँचे गए। और वहाँ पर जो श्री रंग रंगनाथ जी हैं वो शेष नाग पर क्या कर रहे हैं? विश्राम कर रहे हैं। और जैसी यमुनाचार्य श्री रंगनाथ जी के दर्शन करते हैं वैसे वो मूर्छित हो जाते हैं, अचेत हो जाते हैं। और फिर निर्णय करते हैं कि मतलब वो उनका जो निर्णय था वो और ज़्यादा बलिष्ठ हो गया कि अभी मैंने राज्य छोड़ दिया है, अभी मुझे राज्य से कुछ लेना देना नहीं है, अभी मैं श्रीरंगम में ही रहूँगा और भगवान के लिए ग्रंथ लिखना, भगवान के लिए कविताएं लिखना वो प्रारंभ करूँगा। तो इस तरह से राम मिश्रा के बुद्धिमान बुद्धिमत्ता से, है ना, उनके डिवोशन से जो एक राजा जो इतने भोग विलास में डूब गए थे वो चेंज हो जाते हैं और एक भक्त नहीं बनते, महान आचार्य बनते हैं, यमुनाचार्य, है ना। तो इस तरह से यमुनाचार्य का बचपन जिसमें उन्होंने डिबेट किया, फिर उनका भोग विलास और कैसे राम मिश्रा के संग से आके वो चेंज हो जाते हैं और अंतिम में जो वास्तविक खजाना है उनको रंगनाथ जी के दर्शन होते हैं। तो यहाँ पे हम विराम लेंगे। अभी कैसे रामानुजाचार्य का जन्म होता है, रामानुजाचार्य का बचपन क्या था, उसके बारे में हम अगली बार चर्चा करेंगे। हरे कृष्णा। कोई किसी का कोई प्रश्न है, कुछ जिज्ञासा?
तो जी जैसे वो मनुस्मृति का बताया उसमें एक जिनका एक पुत्र होता है वो बांझ
एक पुत्र नहीं, एक संतान।
हाँ एक संतान। तो मतलब वो किस मतलब उसका क्या सेंस समझ नहीं आया।
हाँ, ऐसा बताएगा मनुस्मृति में, अगर एक ही पुत्र है तो जो स्त्री होती है बांझ के समान ही है।
इसका मतलब क्या है मतलब?
देखना पड़ेगा उसमें किस परिप्रेक्ष्य से बताएगा। पुत्र होना ना होना उसके बराबर है, ऐसा संतान होना ना होना उसके बराबर है। ठीक है।
तो ये आठ जो आपने आठ जो प्रिंसिपल्स है डिवोशनल सर्विसेज चार आचार्यों द्वारा करें।
हम्म।
संप्रदाय से हैं। निम्बार्क स्वामी के प्रभु आपने क्या बताया गोपी भाव और दूसरा क्या था?
एकांत राधिका आश्रय।
एकांत राधिका।
आश्रय।
अच्छा। और अनन्य कृष्ण आश्रय विष्णु स्वामी का अलग
हाँ, अनन्य कृष्णाश्रय और पुष्टि मार्ग रा, रागानुगा भक्ति।
हम्म, एकांत राधिका आश्रय। ये हम लोग कभी मतलब
मतलब राधा रानी के थ्रू ही कृष्ण को हम अप्रोच करेंगे।
अच्छा अच्छा।
और अनन्य कृष्णाश्रय मतलब कृष्ण के अलावा और किसी की भक्ति नहीं करना है, कोई देवी देवता नहीं, कोई कुछ भी नहीं, अनन्य।
अन्य संप्रदायों में मतलब ये चार वैष्णव संप्रदाय में किसी और देवी देवताओं की।
नहीं, मध्वाचार्य संप्रदाय में देवी देवताओं होते हैं, देवी देवताओं को भगवान के भक्ति की तरह देखा जाता है। जैसे वायुदेव हैं, अग्निदेव हैं, अलग अलग देवी देवता भी होते हैं वहाँ पर, लेकिन उनको भक्त एक भगवान के भक्त की तरह देखते हैं। लेकिन बाकी संप्रदाय में नहीं, क्योंकि देवी देवताओं अनन्य मतलब और कोई शरण नहीं लेना, थोड़ा सा डाइवर्ट होने का चांस है। ठीक है, हरे कृष्ण।